हेलो दोस्तों, SiyaRam classes indore में आपका स्वागत है। दोस्तों, इसके पहले वाले लेक्चर्स में हम मोशन, फोर्स और ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़ चुके हैं। फोर्स के बारे में हम सब कुछ जान चुके हैं कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, है ना, फोर्स की डेफिनेशन क्या होती है, सब कुछ जान चुके हैं। तो अब इसमें हम पढ़ेंगे, इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे फोर्स के आने वाले जो कॉन्सेप्ट्स हैं या जो आगे के कॉन्सेप्ट्स हैं उनको पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि <coughs> नेचर में फंडामेंटल फोर्सेस होते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे फंडामेंटल फोर्सेस होते हैं जिनकी हेल्प से जितने भी हमारे फोर्सेस हैं, जितने भी टाइप के फोर्सेस हैं, उनको समझा जा सकता है, है ना। क्योंकि <coughs> साइंटिस्ट ने ये चार फंडामेंटल फोर्स क्यों बनाए, ताकि जो फंड, फोर्सेस की स्टडी है, अदर टाइप्स ऑफ फोर्सेस की स्टडी है, वो सिंपल की जा सके, है ना। तो उन्होंने चार ऐसे फंडामेंटल फोर्सेस डिस्कवर किए या उनको कैटेगराइज किया जिनसे सभी फोर्सेस को आसानी से समझा जा सकता है, है ना। तो ऐसे फंडामेंटल फोर्सेस नेचर में कितने होते हैं? चार होते हैं। कितने? चार, ठीक है। अब हमें ये पता चल गया कि फंडामेंटल फोर्सेस जो हैं वो नेचर लगाता है ना। कौन एग्जर्ट करता है? नेचर करता है, ठीक बात है। अब आइए देख लेते हैं उनके नाम कौन-कौन से होते हैं, है ना। पहले मैं एक बेसिक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ फंडामेंटल फोर्सेस का, है ना, फिर इसके बाद अपन डीप जाएंगे, ठीक है। तो पहला जो फंडामेंटल फोर्स होता है वो होता है ग्रेविटेशनल फोर्स। I hope इसके बारे में सभी ने पढ़ रखा होगा और सुना भी होगा, है ना, ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। अब अगर ऊपर ऊपर देखें तो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है? ग्रेविटेशनल फोर्स एक <coughs> ऐसा फोर्स है जो मास के कारण लगता है। मतलब अगर किसी दो ऑब्जेक्ट के पास कोई मास है तो उन दोनों के बीच में अपने आप नेचर कौन सा फोर्स लगाएगा? ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। और ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में एक और बात बता दूं कि ये हमेशा अट्रैक्टिव इन नेचर होता है, ठीक है। हालांकि इसके बारे में अभी एक मिनट बाद हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड फंडामेंटल फोर्स होता है नेचर में वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। कौन सा? Electromagnetic force. तो जब हम फंडा, अ, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बात कर रहे थे, हमने देखा था किसी भी दो ऑब्जेक्ट के पास अगर मास है तो वो क्या करेंगे, आपस में ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट करेंगे एक दूसरे पर। लेकिन अगर कोई भी चार्ज पार्टिकल रखे हैं, मान लीजिए एक ये चार्ज पार्टिकल है और एक ये चार्ज पार्टिकल है, तो इन दोनों के बीच में नेचर कौन सा फोर्स लगाएगा? इन दोनों के बीच में नेचर लगाएगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। कौन सा? Electromagnetic force. और <coughs> एक बात आपको बता दूं कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो होता है वो अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव भी हो सकता है। अब इसको आइए बहुत ही शॉर्ट में जानते हैं, क्योंकि डीप में हमें वैसे ही पढ़ना है इसी वीडियो में। जैसे अगर ये पॉजिटिव चार्ज है, ये मान लीजिए एक पॉजिटिव चार्ज है और ये एक पॉजिटिव चार्ज है, ये दोनों पास पास में है, तो इन दोनों के बीच में कैसा जो फोर्स लगेगा वो लगेगा रिपल्सिव फोर्स लगेगा। मतलब ये वाला ऑब्जेक्ट भी इससे दूर जाएगा और ये वाला ऑब्जेक्ट भी इससे दूर जाएगा। कैसा लगेगा? रिपल्सिव, रिपल्सिव फोर्स लगेगा। और अगर एक <coughs> पॉजिटिव चार्ज है और एक नेगेटिव चार्ज है, दोनों अलग अलग चार्जेस हैं, तो इस केस में क्या होगा, दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे, दोनों एक दूसरे के पास में जाएंगे, ठीक है, अट्रैक्ट करेंगे। ठीक, ये बात हमने जान ली, ठीक है। अब आते हैं एक और ऐसा ही एक फंडामेंटल फोर्स होता है नेचर में, वो होता है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। इसको भी हम बहुत ही अच्छे से पढ़ेंगे, कई बच्चों को इसमें बहुत ही कंफ्यूजन रहती है कि ये होता क्या है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है कि हमने देखा है केमिस्ट्री में कि एक एटम में न्यूक्लियस होता है, है ना, उस न्यूक्लियस में प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं, है ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। तो ऐसा फोर्स जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को साथ में जोड़ के रखता है न्यूक्लियस के अंदर, कैसा फोर्स? जो प्रोटॉन प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को साथ में जोड़ के रखता है न्यूक्लियस के अंदर, वो कौन सा फोर्स है? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। इसको अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब आते हैं वीक न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है। तो दोस्तों आपने कई बार सुना होगा कि केमिस्ट्री जब हम पढ़ते हैं तो आपने रेडियो एक्टिव डिके के बारे में सुना होगा, है ना। क्या? Radio active decay, radio active decay. तो जितने भी हमारे रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस होते हैं उनमें क्या होता है कि अपने आप जो <coughs> रेडिएशंस निकलती है तो उसमें जैसे बीटा रेज निकलने लगी किसी से, किसी से अल्फा रेज निकलने लगी, है ना, तो उनका जो न्यूक्लियस होता है उस, उस उन सब्सटेंसेस का जो एटम्स का न्यूक्लियस होता है उससे अपने आप कुछ पार्टिकल्स बाहर निकलने लगते हैं, ठीक है, और वही रेडिएशंस फॉर्म करते हैं। तो वो पार्टिकल्स क्या करते हैं, बाहर निकलने लगते हैं। और ये जो पार्टिकल्स बाहर निकलते हैं इन्हीं पार्टिकल्स को हम बोलते हैं एलिमेंट्री पार्टिकल्स। क्या बोलते हैं? Elementary particles. अब जो फोर्स इन एलिमेंट्री पार्टिकल्स के बीच में लगता है, मतलब जो ये पार्टिकल्स निकल रहे हैं इनके बीच में जो फोर्स लगता है वो फोर्स क्या होता है? Weak nuclear force. हालांकि इसके बारे में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे अभी इसी वीडियो में, है ना, लेकिन मैंने एक ओवरऑल आपको चारों फोर्सेस के चारों चारों फंडामेंटल फोर्सेस का एक आउटलाइन दे दिया है। तो एक बार आप इसको ऐसे ही नोट कर लें, सिनॉप्सिस टाइप में नोट कर लें, क्योंकि जब हम रिवाइज करते हैं तो ऐसे ही सिनॉप्सिस काम आते हैं। तो जैसे ही आप इस थोड़ा सा ये देखेंगे आपको पूरे उसके अंदर की चीज़ जो डीप में है नॉलेज वो आराम से याद आ जाएगा। तो आप इसको एक बार नोट कर लीजिए।
तो दोस्तों अब हम समझेंगे जो हमारा पहला फंडामेंटल फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स, उसको डिटेल में। तो आइए पहले ग्रेविटेशनल फोर्स की डेफिनेशन देख लेते हैं। ग्रेविटेशनल फोर्स की डेफिनेशन है, it is the force of mutual attraction between any two objects by virtue of their masses. मतलब इस डेफिनेशन से हमें क्या पता चला कि ग्रेविटेशनल फोर्स एक ऐसा फोर्स है जो मास के कारण लगता है, है ना। किसी भी ऑब्जेक्ट के बीच में अगर ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है तो वो किस कारण से लग रहा है? <coughs> उन दोनों ऑब्जेक्ट के मास के कारण, है ना। और ये कैसा फोर्स है? म्यूचुअल अट्रैक्टिव फोर्स है, मतलब ये हमेशा कैसा रहेगा, इसका नेचर अट्रैक्टिव नेचर रहेगा। <coughs> आइए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए ये एक टेबल है, है ना, और इसके ऊपर एक ये बुक रखी हुई है, ठीक है। बुक के पास जो मास है वो है m1, table का जो मास है वो है <coughs> m2, ठीक है। तो इस केस में क्या हो रहा है कि जो बुक है वो टेबल को अपनी ओर खींच रही है और जो टेबल है वो बुक को अपनी ओर खींच रही है, मतलब दोनों एक दूसरे को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहे हैं। किस कारण? इनकी मास के कारण। <coughs> लेकिन जो बुक है वो टेबल को ऊपर क्यों नहीं अट्रैक्ट कर पा रही ये, और <coughs> ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये जो बुक है और जो ये टेबल है, इन दोनों का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अर्थ के फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के मुकाबले बहुत ही नेग्लिजिबल है। इसलिए ये दोनों आपस में अट्रैक्ट होने की बजाय क्या हो रहा है, दोनों बुक और टेबल अर्थ की ओर अट्रैक्ट हो रही हैं, ठीक है। I hope आपको इस एग्जांपल से क्लियर हुआ होगा कि ग्रेविटेशनल फोर्स होता क्या है, ठीक है। अब ये तो हमने एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ली कि ग्रेविटेशनल फोर्स की डेफिनेशन क्या है और ग्रेविटेशनल फोर्स होता क्या है। अब हम समझेंगे कि ग्रेविटेशनल फोर्स का मेजरमेंट कैसे करते हैं या उसकी वैल्यू क्या होती है, ठीक है। तो ये बात बताई है न्यूटन, न्यूटन बाबा ने। किसने? न्यूटन बाबा ने। हालांकि ग्रेविटेशनल फोर्स डिस्कवर किसने किया है? न्यूटन ने किया है, ठीक है। तो न्यूटन ने एक लॉ दिया है जिसका नाम है न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, ठीक है। अब आइए देखते हैं ये क्या है, है ना। पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे। Every body in the universe, कहाँ की बात हो रही है? यूनिवर्स की, मतलब सिर्फ और सिर्फ अर्थ की बात नहीं हो रही, यहाँ पे <coughs> ओवरऑल यूनिवर्स की बात हो रही है, है ना। मतलब आउटर स्पेस सब कुछ इसमें आ जाएगा। Every body in the universe attracts every other body with a force, ठीक है। मतलब यूनिवर्स में जितनी भी बॉडीज हैं वो हर दूसरी बॉडी को अट्रैक्ट कर रही हैं। कितने फोर्स से? एक ऐसे फोर्स से which is directly proportional to the product of their masses, ठीक है। वो फोर्स कैसा है? उन दो ऑब्जेक्ट्स के मासेस के डायरेक्टली प्रपो-, उन दो ऑब्जेक्ट्स के मासेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है।
of their masses and inversely proportional to the square of distance between them. मतलब एक तो जो वो फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो जैसे मान लीजिए ये दो ऑब्जेक्ट हैं, एक ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, इन दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो भी ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इन दोनों के मास के मल्टीप्लाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है इसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो आइए इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। मान लीजिए एक ये ऑब्जेक्ट है जिसका मास है एम वन, ठीक है, एक दूसरा ऑब्जेक्ट है जिसका मास है एम टू, और इन दोनों के सेंटर, जैसे इसका सेंटर ये हो गया और इसका सेंटर ये हो गया, तो इन दोनों के सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस है वो कितना है, आर। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब इन दोनों के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स होगा वो क्या <coughs> वो कैसा होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इन दोनों के मल्टीप्लाई के, ठीक है, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा इनके बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर के। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा क्योंकि ये जो चीज़ है इसको बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। अभी हम जब इसकी प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे तो उसको आराम से पढ़ेंगे, है ना। अब इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे इन दोनों के मास के प्रोडक्ट की वैल्यू बढ़ेगी, इसका जो बीच का ग्रेविटेशनल फोर्स है वो भी कैसा होगा, बढ़ेगा, अगर हम इस रेडियस को कांस्टेंट रखें। ठीक है, और अगर ये कम होगी तो इसका फोर्स भी कैसा होगा, कम होगा। ठीक बात है। अब अगर इसका जो फोर्स है <coughs> उसके बीच, मतलब जो दो ऑब्जेक्ट के बीच में जो रेडियस है उसके स्क्वायर की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो इसके जो फोर्स की वैल्यू होगी वो क्या होगी, कम होगी। ठीक है, और <coughs> इसके अगर इसके जो बीच के रेडी बीच के डिस्टेंस का जो स्क्वायर है उसकी वैल्यू कम होगी तो इसकी वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। ठीक है, अब अगर मैं इन दोनों को इन दोनों रिलेशंस को एक साथ एक इस फॉर्मूले में लिख दूं तो ये फॉर्मूला क्या बन जाएगा, F is directly proportional to M one into M two upon R square. ठीक है, ये फॉर्मूला बन गया। अब आपको पता है जब भी हम प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हैं तो एक कांस्टेंट को लाते हैं, तो इधर पे भी हम एक ऐसा ही कांस्टेंट लाएंगे। तो हमने प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाया और ये कुछ इस तरीके से बन गया formula, F is is equal to G M into M M one into M two upon R square. ठीक है, यहाँ पे जो कांस्टेंट है वो क्या है, कैपिटल जी, और इसको हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। ठीक है, अब ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू क्या होती है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू होती है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square. ठीक है, ये दोस्तों एग्जाम्स में जो भी ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स होते हैं, चाहे MPPScpre हो या अदर कोई भी एग्जाम हो, उसमें ये क्वेश्चन एज it is पूछा जा सकता है कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की वैल्यू कितनी होती है।
ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने इस तरीके से ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है इसको अच्छे से समझ लिया है, है ना। अब हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं उनको अच्छे से समझेंगे एक एक करके, है ना। लेकिन उससे पहले आप इन सभी चीज़ों को नोट कर लीजिए। फ्रेंड्स, अब जब हमने ग्रेविटेशनल फोर्स को अच्छे से पढ़ लिया है, अब हम उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे, है ना, कि उसकी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। क्योंकि जब हम, अ, मेंस देंगे तो मेंस में हो सकता है कि 11 मार्कर में सिर्फ और सिर्फ ग्रेविटेशनल फोर्स आ जाए, है ना। तो वहाँ पर हम उसको ग्रेविटेशनल फोर्स की डेफिनेशन देंगे, न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन बताएंगे, है ना, उसका मेजरमेंट बताएंगे, फॉर्मूला बताएंगे, ठीक है। और वहीं पर साथ में हमें उसकी प्रॉपर्टीज़ को भी बताना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं ग्रेविटेशनल फोर्स की। जो इसकी पहली प्रॉपर्टीज़ होती है, प्रॉपर्टी होती है, वो है <coughs> कि ये यूनिवर्सल अट्रैक्टिव नेचर का होता है, ठीक है। ये कैसा फोर्स है? ये यूनिवर्सल अट्रैक्टिव फोर्स है, मतलब ये ब्रह्मांड में जहां कहीं भी लगेगा सिर्फ और सिर्फ कैसा लगेगा, अट्रैक्टिव नेचर का ही लगेगा। और ये यूनिवर्सली वैलिड है, सिर्फ और सिर्फ अर्थ पे वैलिड नहीं है, ये ओवरऑल यूनिवर्स में वैलिड है। इसीलिए ये कैसा है, यूनिवर्सल अट्रैक्टिव फोर्स, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट है कि नेचर में अगर कोई वीकेस्ट फोर्स है तो वो है ग्रेविटेशनल फोर्स, है ना। ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो weakest force in the nature है। अब ये अपन को कैसे पता चलेगा? मान लीजिए ये पेन है, ठीक है, और ये <coughs> जो पेन है इसको अर्थ अट्रैक्ट कर रही है, ठीक है, और ये मेरे हाथ पे रखा है, लेकिन मैंने थोड़ी सी ताकत लगाई, थोड़ा सा फोर्स लगाया इस तरीके से, और क्या हुआ, इसने तुरंत ही अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसको ब्रेक किया और उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाने लगा, है ना। क्योंकि अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये इसको कहाँ खींच रहा है, अर्थ की तरफ खींच रहा है, है ना, नीचे की तरफ डाउनवर्ड्स, अर्थ के सेंटर की तरफ इसको खींच रहा है। लेकिन हमने थोड़ा सा फोर्स लगाया और मैं इसको ऊपर की ओर उठा पा रहा हूँ थोड़े से फोर्स से, और थोड़े से ही फोर्स से इसको हवा में उछाल दिया। मतलब जब ये हवा में था तो इसने अर्थ का जो ग्रेविटेशनल पुल था उसको ब्रेक कर दिया था, है ना। फिर जैसे धीरे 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 क्या हुआ, इसकी वेलोसिटी कम हुई और ये वापस अर्थ ने खींचना चालू किया। लेकिन मैंने बड़े ही ईजी तरीके से इसको क्या किया था, ग्रेविटेशनल फो-, अ, पुल को ब्रेक कर दिया था, है ना। तो अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है या अर्थ का, अ, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो क्या है, weakest force in the nature, ठीक है। I hope आपको एक अच्छे से समझ में आया होगा कि <coughs> अर्थ का जो ग्रेविटेशनल पुल है हम उसको बहुत ही आसानी से ब्रेक कर पाते हैं, है ना। हम जंप कर लेते हैं, कुछ भी कर लेते हैं, उसमें हम क्या करते हैं, अर्थ के ग्रेविटेशनल पुल को ब्रेक कर देते हैं बहुत ही छोटे से फोर्स से, ठीक है। अब इसकी जो थर्ड प्रॉपर्टी वो क्या है कि ये वेरी लॉन्ग डिस्टेंस फोर्स है, मतलब ये जो फोर्स है ये बहुत ही लॉन्ग रेंज फोर्स है। ऐसा नहीं होगा कि ये 50 किलोमीटर तक लगेगा, 100 किलोमीटर तक लगेगा, नहीं, ये अर्थ जो अर्थ और सन के बीच में बहुत ज़्यादा दूरी है, लेकिन फिर भी जो सन है वो अर्थ पर ग्रेविटेशनल पुल एग्जर्ट करता है और <coughs> और जो अर्थ है वो भी सन पर क्या करती है, ग्रेविटेशनल फोर्स लगाती है। और यही एक रीज़न है जिसके कारण अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेट कर रही है और साथ ही साथ सन के चारों तरफ रिवॉल्व कर रही है, ठीक है। इनफैक्ट दूसरी गैलेक्सीज जो है वहां पर अगर कोई प्लेनेट है ना तो वो भी अर्थ के ऊपर ग्रेविटेशनल फोर्स एग्जर्ट करेगा, लेकिन होता ये है कि जो <laughs> वो दूर एक प्लेनेट है और ये अर्थ है, इनके बीच में डिस्टेंस इतना ज़्यादा है और पहले ये जो फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स है, ये वीकेस्ट फोर्स है, और जब डिस्टेंस इतना ज़्यादा हो जाता है तो वो <laughs> वो जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो बहुत ही नेग्लिजिबल हो जाता है और हमें वो महसूस नहीं होता है ना। तो अब हमें ये समझ में आ गया ये कैसा है, लॉन्ग रेंज फोर्स है, ठीक है। अब ये सेंट्रल फोर्स है, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये कैसा है, सेंट्रल फोर्स, मतलब कोई दो ऑब्जेक्ट है, कोई दो ऑब्जेक्ट है तो इन दोनों के बीच में जो ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा वो कैसा लगेगा, इसके सेंटर और इसके सेंटर पर लगेगा, ठीक है। और जब हम डिस्टेंस भी मेजर करेंगे तो कैसे करेंगे, इसके सेंटर से इसके सेंटर तक डिस्टेंस मेजर करेंगे, ठीक है। ये सेंट्रल फोर्स है, ये सेंटर टू सेंटर लगता है, किसी भी बॉडी में सेंटर से दूसरी बॉडी के सेंटर तक लगता है, ठीक है। ये सेंट्रल फोर्स है, क्लियर बात हो गई। अब ये इसकी जो फिफ्थ प्रॉपर्टी वो क्या है कि ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। अब इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या है, जो आपको ध्यान हो, हमने जब ये लिखा था F is equal to G into M one into M two upon R square, तब हमने देखा था कि इनके बीच में जो भी डिस्टेंस था उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल था ग्रेविटेशनल फोर्स। तो उसी चीज को हम बोलते हैं इनवर्स स्क्वायर लॉ। और ये क्या करता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है, है ना, इसको हम पहले देख चुके हैं, ठीक है। अब ये जो फोर्स है इसकी sixth property and last property जो है वो ये है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये कैसा है, कंजर्वेटिव फोर्स है। अब कई लोगों को कंफ्यूजन होती है कि कंजर्वेटिव फोर्स होता क्या है। तो कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब होता है कि ये पाथ इंडिपेंडेंट है। कैसा है, पाथ इंडिपेंडेंट, मतलब कि जो भी ग्रेविटेशनल फोर्स में हमें जो भी वर्क डन करना पड़ेगा, वर्क डन हालांकि हम आने वाली वीडियोस में पढ़ेंगे, तो <coughs> यहाँ पर हम ऐसे समझते हैं कि इसमें जो कुछ भी वर्क डन हमें करना पड़ेगा, ठीक है, वो पाथ पे डिपेंड नहीं होगा, ठीक है। मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है, एक ऑब्जेक्ट है, उसको मैंने इधर से उठा के इधर पे रख दिया, ये इतनी हाइट पे रख दिया, ये एच हाइट है और मैंने उसको ज़मीन से उठा के इस हाइट पे रख दिया। तो इसको यहाँ पे रखने में जो कुछ भी मुझे वर्क डन करना पड़ा या जो कुछ भी वर्क करना पड़ा, वो वर्क इसके पाथ का इंडिपेंडेंट है, वो इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन पर ही डिपेंडेंट है। मतलब उसको कुछ मतलब नहीं कि तुम ये जो ऑब्जेक्ट है इसको यहाँ से ले जाके यहाँ पे लाए कि यहाँ से ले जाके यहाँ पे लाए कि सीधा उठा के ऐसा रख दिया, कोई मतलब नहीं, उसके पाथ से उसको कोई मतलब नहीं। उसको मतलब है तो सिर्फ किससे कि उसकी इनिशियल पोजीशन ये थी और फाइनल पोजीशन में आपने यहाँ पे रख दिया। तो अब कोई सा भी पाथ हो उसका जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, सेम ही होगा। तो इसको हम बोलते हैं कंजर्वेटिव। तो ये कैसा फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स है। I hope आपको ये सभी प्रॉपर्टीज समझ में आई होगी, है ना। अब इसके बाद इसका एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट निकल के ये आता है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसका फील्ड पार्टिकल, क्या उसका फील्ड पार्टिकल, अब फील्ड पार्टिकल क्या होता है, मतलब जब भी कोई फोर्स लगता है ना तो वो एक म्यूचुअल इंटरेक्शन के कारण लगता है, ठीक है। और दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में अगर इंटरेक्शन हो रहा है तो इन दोनों के बीच में एक पॉसिबिलिटी होती है कि कोई एक पार्टिकल है जो बीच में है, जो बीच में एक्सचेंज हो रहा है, जिसके कारण ये जो फोर्स है वो लग रहा है। वो पार्टिकल दिखता नहीं है, लेकिन कोई एक पार्टिकल है जो एक्सचेंज तो हो रहा है, तभी इनके बीच में जो अट्रैक्टिव फोर्स या कोई भी तरीके का फोर्स है वो लग पाता है। तो यहाँ पे उस पार्टिकल को नाम दिया जाता है ग्रेविटॉन। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि what is the field particle of gravitational force, तो उसका आंसर क्या होगा, ग्रेविटॉन। तो दोस्तों ग्रेविटेशनल फोर्स को हमने बहुत ही अच्छे से डील कर लिया है, है ना। अब हम इसके बाद वाले फोर्स को देखेंगे, लेकिन उसके पहले आप इसको नोट कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम समझेंगे जो हमारा सेकंड फंडामेंटल फोर्स है वो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। अब समझेंगे अच्छे से कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता क्या है। तो आइए पहले जानते हैं कि ये होता क्या है। तो कोई भी दो चार्ज पार्टिकल्स हैं, अगर मान लीजिए ये चार्ज पार्टिकल है और ये भी चार्ज पार्टिकल, तो इन दोनों चार्ज पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स लगेगा वो क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। अब मान लीजिए ये पॉजिटिव है चार्ज और इस पे भी पॉजिटिव चार्ज है, तो इन दोनों के बीच में क्या लगेगा, अपन बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि like charges repel each other, तो इन दोनों को क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे से कैसे जाएंगे, दूर जाएंगे, एक दूसरे से दूर जाएंगे। अब <coughs> अगर मान लीजिए एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव चार्ज है, तो अनलाइक चार्जेस हो गए। तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि unlike charges attract each other, तो ये दोनों एक दूसरे के पास में जाएंगे, है ना। तो ये बात हमने समझ ली, ठीक है। आइए अब इसकी देख लेते हैं डेफिनेशन क्या होती है। बहुत ही सिंपल से कॉन्सेप्ट्स हैं ये, है ना। इसकी डेफिनेशन समझेंगे। The force between the charge particles is called electromagnetic force. तो बड़ी ही साधारण सी डेफिनेशन थी, the force between the charge particle is called electromagnetic force, ठीक है। अब मान लीजिए जब ये पार्टिकल्स मूव कर रहे होते हैं, क्या कर रहे होते हैं, मूव कर रहे होते हैं, तो उस टाइम पे तो हम इनको बोलते हैं कि बीच में जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। लेकिन <coughs> अगर किसी सिचुएशन में जो चार्ज पार्टिकल है वो एट रेस्ट है, कैसा है, एट रेस्ट है, तो उस सिचुएशन में जो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में फोर्स लगेगा वो क्या लगेगा, मतलब उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। स्टैटिक का मतलब ही होता है एट रेस्ट, ठीक है। तो इस केस में क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो आइए देख लेते हैं इसको कैसे लिखेंगे। When the charge particles are at rest then this force is called as electrostatic force. चलिए इतनी बात क्लियर हो गई। और आपको एक ये बात भी क्लियर हो गई कि electromagnetic force can be of two type, है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स क्या होगा, can be of two type, either it is attractive, attractive और it will be repulsive, है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स या तो अट्रैक्टिव होगा या तो क्या होगा, रिपल्सिव होगा। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल हैं तो उनके बीच में क्या होगा, रिपल्सिव <coughs> रिपल्सिव फोर्स लगेगा। और अगर पॉजिटिव और नेगेटिव मतलब अनलाइक चार्जेस हैं तो उनके बीच में क्या लगेगा, अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। चलिए ये बात क्लियर है। अब जिस तरीके से आप देखिए न्यूटन्स लॉ, जब, सॉरी जब हम ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ रहे थे तो उस टाइम पे न्यूटन बाबा आए थे, उन्होंने बताया था उन्होंने कि कितना होगा फोर्स, इसको कैसे निकालेंगे, इसका फॉर्मूला क्या होगा। तो इसी जगह पे एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने ना, जिन्होंने लॉ दिया कूलम्स लॉ। क्या नाम दिया अपने लॉ को, कूलम्स लॉ। उनका नाम कूलम था इसलिए उन्होंने नाम क्या दिया, कूलम्स लॉ, ठीक है। कूलम्स लॉ क्या बोलता है, कूलम्स लॉ बोलता है कि किन्हीं भी दो पॉइंट चार्ज पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स लगेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा उन दोनों चार्ज पार्टिकल के चार्जेस के मल्टीप्लाई के, ठीक है। मतलब जो भी उनके पार्टिकल, उन दोनों चार्ज पार्टिकल्स के ऊपर जो चार्ज है उसका जो प्रोडक्ट होगा, जो क्या होगा उसका प्रोडक्ट होगा, वो उस <coughs> इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। चलिए ये बात क्लियर है। मतलब अगर ये इन दोनों का प्रोडक्ट की वैल्यू बढ़ेगी तो उनके बीच में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो भी क्या होगा, बढ़ेगा। और सिमिलरली अगर कम होगी तो उनके बीच का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो क्या होगा, कम होगा, है ना। और अगर, और एक और बात उन्होंने बोली कि सेम जैसा उसमें ग्रेविटेशनल में न्यूटन लॉ ने बोली थी, न्यूटन ने बोली थी, इनने भी ये बोला कि उन दोनों चार्ज पार्टिकल के सेंटर के बीच में, ये एक चार्ज पार्टिकल है मान लीजिए और ये एक चार्ज पार्टिकल, इन दोनों के सेंटर के बीच में जो भी डिस्टेंस होगा उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा जो कोई भी फोर्स लगेगा इनके बीच में, ठीक है। इन्होंने बोला कि force will be inversely proportional to the square of the distance between centres of the two charges, है ना। तो इन्होंने एक ये बात बोली, एक ये बात बोली।
तो जब हम इन दोनों बातों को कंबाइन करेंगे तो हमें एक फॉर्मूला निकल के आएगा कि F is directly proportional to Q one into Q two upon R square. और जब हम प्रोपोर्शनैलिटी का साइन हटाएंगे तो आप जानते हैं कि एक कांस्टेंट आएगा। तो यहाँ पे जो कांस्टेंट है वो कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, उस कांस्टेंट की वैल्यू है one by four pi epsilon naught. जो ये वाला साइन होता है ना, ये वाला साइन, ये साइन होता है <coughs> एप्सिलॉन not का। तो इसकी हालांकि हमें कोई ऐसी ज़रूरत है नहीं, तो यहाँ पे इस पूरे की जगह आप सिंपली के भी पुट कर सकते हैं, है ना। लेकिन मैंने थोड़े एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आपको बता दिया। इसकी एक फिक्स्ड वैल्यू होती है जिसको जानने की हमें यहाँ बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो ये जो फॉर्मूला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक चार्ज का, वो फॉर्मूला क्या बन जाता है, F is equal to Q one into Q two upon R square. चलिए ये बहुत अच्छी बात है, है ना। तो यहाँ पे दोस्तों हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के बारे में बहुत सारी बातें जान ली हैं। तो अब इसके बाद हम जानेंगे इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, है ना। तो आप इसको एक बार अच्छे से नोट कर लीजिए। तो आइए दोस्तों अब इसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में समझते हैं, है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की जो फर्स्ट प्रॉपर्टी होती है वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि it may be attractive और रिपल्सिव, है ना। ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है ये या तो अट्रैक्टिव फोर्स हो सकता है या तो रिपल्सिव फोर्स हो सकता है। अगर पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है तो इन दोनों के बीच में क्या लगेगा, अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा। और अगर नेगेटिव और नेगेटिव चार्ज है या पॉजिटिव और पॉजिटिव चार्ज है, लाइक चार्जेस अगर होंगे तो इन दोनों के बीच में क्या लगेगा, रिपल्सिव फोर्स लगेगा। ठीक बात है। अब ये जो पूरा फोर्स है <coughs> इसकी वैल्यू वगैरह आपको मैं बता चुका हूं कि हमने कूलम्स लॉ से कैलकुलेट की है। तो एक सिंपल प्रॉपर्टी इसकी ये है कि this force is governed by Coulomb's law. मतलब कूलम्स के जो लॉ था उन्होंने ही बताया था कि किस तरीके से ये फोर्स लगेगा किसी ऑब्जेक्ट पे और इसकी कितनी वैल्यू होगी। चलिए ये बात है। और एक और सिंपल प्रॉपर्टी है कि it obeys inverse square law. It obeys inverse square law मतलब दो चार्ज पार्टिकल्स के सेंटर के बीच में जो भी डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा ये जो फोर्स है। ठीक है, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है ये क्या होगा, इस वाले डिस्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। I hope आप सभी को मतलब पता है कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या कहलाता है, है ना। हमारे पिछले वीडियोस में भी हम जान चुके हैं अच्छे से। ठीक है, और ये जो फोर्स है ये शॉर्ट डिस्टेंस फोर्स है। ठीक है, अपन ने जब ग्रेविटेशनल फोर्स पढ़ा था तो वहां पे देखा था कि वो क्या था, लॉन्ग रेंज फोर्स था। लेकिन ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है ये क्या है, शॉर्ट रेंज फोर्स है। मतलब एक लिमिट तक ही ये लगेगा, लेकिन अगर जो चार्ज पार्टिकल्स हैं उनके बीच में जो डिस्टेंस है वो मान लो बहुत ज़्यादा हो गया तो कोई भी फोर्स नहीं लगेगा, है ना। उन दोनों के बीच में कोई भी फोर्स नहीं लगेगा। और ये चार्ज पार्टिकल के मैग्नीट्यूड के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना ज़्यादा चार्ज है और वो कितनी दूर तक अपनी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है वो बना सकता है, है ना। अगर बहुत थोड़ा सा चार्ज है तो थोड़े ही से डिस्टेंस से सेपरेट करेंगे उसको और वो चार्ज एक दूसरे पर लगना बंद हो जाएगा। लेकिन अगर बहुत हैवी चार्जेस हैं दोनों बॉडीज़ में, है ना, तो वो क्या करेंगे, बहुत दूर तक भी एक दूसरे पर चार्ज लगा सकती हैं, ठीक है। तो ये क्या है, शॉर्ट डिस्टेंस फोर्स है। और मोस्टली ये होता है, मैं आपको बताऊं कि ये शॉर्ट डिस्टेंस फोर्स ही होता है, ये एक लिमिट के बाद नहीं लग सकता, है ना। कितना भी अगर ज़्यादा हैवी फोर्स हो, सॉरी हैवी चार्ज हो, फिर भी ये शॉर्ट डिस्टेंस तक ही लग सकता है। ऐसा नहीं होता कि चार्ज तो हैवी है लेकिन तुमने एक एक किलोमीटर दूर रख दिया, ऐसा नहीं होता। जो मैक्सिमम डिस्टेंस है, चाहे कितना भी ज़्यादा चार्ज हो, वो क्या रहता है, बहुत शॉर्ट रहता है। उस शॉर्ट डिस्टेंस के बाद कोई भी चार्ज एक दूसरे चार्ज पर एग्जर्ट नहीं होता। इस बात को I hope आपको समझ में आया होगा और आप ध्यान रखेंगे, है ना। ये कैसा है, शॉर्ट डिस्टेंस फोर्स है, ठीक है। अब अगेन यही बात आ गई कि ये किस टाइप का फोर्स है, ये सेंट्रल फोर्स है। मतलब जो ये फोर्स हैं, चार्ज पार्टिकल्स हैं, ये एक दूसरे पर फोर्स तो लगाएंगे, लेकिन कैसे लगाएंगे, सेंटर टू सेंटर लगाएंगे, है ना। और जब हम डिस्टेंस भी इन दोनों के बीच की कैलकुलेट करेंगे तो वो कैसे करेंगे, इसके सेंटर से उसके सेंटर के बीच में जो कुछ भी डिस्टेंस आएगी, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी। अब इसका जो लास्ट पॉइंट है या लास्ट प्रॉपर्टी है वो क्या है कि ये फोर्स जो है ये कंजर्वेटिव फोर्स है। अब जैसा कि हम <coughs> ग्रेविटेशनल फोर्स में समझ चुके हैं कि कंजर्वेटिव फोर्स होता क्या है, तो उसी तरीके से इसमें जो चार्ज पार्टिकल्स को मूव करने में जो भी वर्क डन हम करेंगे वो किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पे डिपेंड करेगा। ये हो गई इनिशियल और ये हो गई फाइनल पोजीशन। वो इन दोनों के पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा कि आप इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर किस पाथ से लेके आए, है ना। वो क्या डिपेंड करेगा कि आपकी सिर्फ और सिर्फ इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन क्या थी। I hope आपको ये सभी चीज़ें समझ में आई होंगी, है ना। अब हम इसके बाद वाला फोर्स पढ़ेंगे जो है हमारा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, लेकिन उसके पहले आप ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं इनको नोट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम पढ़ते हैं जो हमारा थर्ड फंडामेंटल फोर्स है उसके बारे में, है ना। थर्ड फंडामेंटल फोर्स कौन सा है, वो है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। अब भाई स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है, तो आइए इसको समझते हैं, है ना। आप सभी को पता है कि एक एटम होता है, एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, है ना। I hope सभी ने केमिस्ट्री में इतना तो पढ़ ही रखा होगा, है ना। तो आइए सबसे पहले एक एटम ड्रॉ करते हैं। एक मान लीजिए एटम का न्यूक्लियस है और इसके चारों तरफ ये इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं, है ना। अब देखिए <coughs> एटम के न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन भी होते हैं, प्रोटॉन भी होते हैं, ठीक है। मतलब बहुत सारे प्रोटॉन हैं, जितने भी उसमें फिक्स्ड प्रोटॉन हैं वो प्रोटॉन है और उतने ही और न्यूट्रॉन है, है ना, उतने ही न्यूट्रॉन हैं। ये बात आप सभी को पता है। अब देखिए जो न्यूक्लियस होता है, इस न्यूक्लियस के अंदर जो न्यूट्रॉन <coughs> और प्रोटॉन होते हैं ये बहुत ही टाइटली कंबाइन, टाइटली बाइंड होते हैं, मतलब एक दूसरे के साथ बहुत ही टाइटली बाइंडेड होते हैं, एकदम जुड़े हुए होते हैं, बंधे हुए होते हैं, है ना। अब ये बंधे हुए होते हैं इतनी टाइटली, तो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके कारण ये आपस में बंधे हुए हैं? मान लीजिए कोई पॉजिटिव चार्ज है, कोई नेगेटिव चार्ज है, आपस में वो मिले हैं, है ना, आपस में वो अट्रैक्ट कर रहे हैं, बंधे हुए हैं, तो उसको तो हम बोल सकते हैं भाई कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के कारण हो रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो न्यूट्रॉन के पास कोई भी चार्ज नहीं होता और प्रोटॉन के पास पॉजिटिव चार्ज होता है, है ना। ये तो बात हो गई न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की, फिर भी ये आपस में एक साथ एक ही न्यूक्लियस के अंदर बहुत ही कम डिस्टेंस के बीच में रह रहे हैं, है ना। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हम जानते हैं पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज क्या करते हैं, एक दूसरे को रिपेल करते हैं, लेकिन <coughs> न्यूट्रॉन के अंदर, सॉरी न्यूक्लियस के अंदर बहुत सारे प्रोटॉन हैं और वो प्रोटॉन, सभी प्रोटॉन्स के ऊपर कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है, लेकिन वो रिपेल करने की जगह वो आपस में न्यूक्लियस के अंदर बहुत ही टाइटली बाइंडेड हैं या बहुत ही टाइटली बंधे हुए हैं। तो भाई ऐसी कौन सी चीज़ आ गई? तो ऐसी चीज़ है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। वो किसके कारण बंधे हुए हैं इस न्यूक्लियस में? स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के कारण, है ना, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के कारण। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के कारण कौन बने हैं? न्यूक्लियस और न्यूक्लियस और न्यूक्लियस और प्रोटॉन। बहुत छोटे से न्यूक्लियस के अंदर आपस में बहुत ही टाइटली बंधे हुए हैं। और ये जो फोर्स होता है, जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स होता है, ये नेचर का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स है, मतलब स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन नेचर है। इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स अभी तक कोई डिस्कवर ही नहीं हुआ, है ना। इस वजह से आपने एक बात और देखी होगी, जब न्यूक्लियर ब्लास्ट होता है, है ना, उस टाइम पे हम क्या करते हैं, जो न्यूक्लियस होता है इसको तोड़ देते हैं। इसको तोड़ देते हैं मतलब न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को अलग-अलग सेपरेट कर देते हैं, तो बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी निकलती है और ह्यूज अमाउंट ऑफ ब्लास्ट होता है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ऐसा इसलिए होता है कि ये जो न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉन है या न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, ये नेचर के सबसे ज़्यादा टाइट फोर्स से जुड़े हुए होते हैं, है ना। स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स के साथ ये आपस में बाइंडेड होते हैं और जैसे ही हम इनको ब्रेक करते हैं, अलग-अलग करते हैं, तो जो वो फोर्स रहता है वो एनर्जी के फॉर्म में रिलीज हो जाता है। और नेचर का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स जब एनर्जी के रूप में रिलीज होता है तो बहुत ज़्यादा हाई अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है और जिससे बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है, क्योंकि ह्यूज अमाउंट ऑफ ब्लास्ट्स होते हैं, है ना, बहुत सारी रेडिएशंस निकलती हैं। तो दोस्तों ये जो चीज़ थी ये था स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। अब आइए एक बार डेफिनेशन से भी समझ लेते हैं स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स होता क्या है, है ना। The force which binds the, है ना, हमने अभी पढ़ा जो बाइंड करता है, the force which binds the neutron and proton together in the nucleus of an atom are called as strong nuclear force, है ना। ये बात आपको एकदम क्लियर हुई, है ना। हालांकि मैंने इधर पे लिखा है binds the neutron and proton, यहाँ पे आप ऐसा भी लिख सकते हैं binds the neutron and neutron and neutron and proton, है ना। सभी चीज़ों को ये बाइंड करके रखता है आपस में, ठीक है। तो ये हमने स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स को बहुत ही अच्छी तरीके से समझ लिया कि होता क्या है। तो अब आइए हम जानते हैं कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की कुछ प्रॉपर्टीज़ भी तो होती हैं। अभी तक हमने जितने फोर्स पढ़े सभी की कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ी। इसी तरीके से अब हम स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की भी क्या पढ़ेंगे, प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे। <coughs> तो आइए देखते हैं। तो इसकी जो फर्स्ट प्रॉपर्टी है वो है ये स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन नेचर है। कैसा फोर्स है ये? नेचर का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है। दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में या लेक्चर के लास्ट में हम सभी फोर्सेस को कंपेयर करेंगे कि कौन कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, है ना। तो जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है ये कैसा है? स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स इन नेचर है। इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फोर्स कोई है नहीं, इसको हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि ये शॉर्टेस्ट रेंज फोर्स है, मतलब ये न्यूक्लियस के अंदर लगता है और उतने से न्यूक्लियस के अंदर, मतलब न्यूक्लियस तो बहुत ही छोटा होता है ना, बहुत छोटे न्यूक्लियस के अंदर ये ऑपरेट करता है। इसका मतलब ये है कि ये बहुत ज़्यादा शॉर्ट डिस्टेंस पर ही काम करता है। अगर न्यूक्लियस और न्यूक्लियस की जो डिस्टेंस है आपस में, जो सेपरेशन डिस्टेंस है उन दोनों के बीच में, वो अगर थोड़ी सी भी बढ़ा दी जाए, है ना, तो ये काम करना बंद हो जाएगा। इसीलिए हम बोलते हैं कि ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है ये कैसा है, शॉर्टेस्ट रेंज फोर्स है। मतलब चारों जो फंडामेंटल फोर्स पड़े हैं उनमें से सबसे ज़्यादा शॉर्ट रेंज अगर किसी फोर्स की है तो वो किसकी है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की। I hope आपको ये बात समझ में आई होगी, है ना, क्योंकि ये न्यूक्लियस के अंदर होता है, न्यूक्लियस पहले ही बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, है ना, और उसके अंदर जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं उनके बीच की जो सेपरेशन डिस्टेंस है वो बहुत कम होती है, है ना, बहुत ज़्यादा, बहुत कम होती है। इसीलिए ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है ये बहुत ज़्यादा शॉर्ट रेंज पर ऑपरेट करता है, मतलब काम करता है। चलिए ये वाला पॉइंट एकदम क्लियर हो गया, है ना। अब इसका नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ेंगे। इसकी नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि it does not obey inverse square law. अब ये इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या होता है? तो दोस्तों हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में और ग्रेविटेशनल फोर्स में इनवर्स स्क्वायर लॉ आराम से समझ चुके हैं कि मतलब किसी दो ऑब्जेक्ट रहते थे, उनके बीच में जो डिस्टेंस रहता था वो रहता था आर, और जो फोर्स रहता था वो इसके स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहता था, है ना, इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहता था। लेकिन इस वाले केस में, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर के केस में, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के केस में ऐसा कुछ नहीं होता, है ना। वो इसके बीच के जो सेपरेशन के डिस्टेंस, सेपरेशन डिस्टेंस है, जो दो न्यूक्लियस के न्यू, न्यूट्रॉन के बीच में या दो प्रोटॉन के बीच में जो सेपरेशन डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के ऊपर किसी भी तरीके से डिपेंडेंट नहीं रहता। तो ये एक प्रॉपर्टी आपको क्लियर हो गई, है ना। इसके बाद हम एक प्रॉपर्टी पढ़ेंगे जो है ये नॉन सेंट्रल फोर्स है। कैसा फोर्स है? नॉन सेंट्रल फोर्स है, है ना। जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है वो नॉन सेंट्रल फोर्स है। अब हमने सेंट्रल फोर्स क्या पढ़ा था कि ये कहाँ लगता था, दो ऑब्जेक्ट्स के सेंटर टू सेंटर लगता था, है ना, एकदम सेंटर टू सेंटर लगता था। लेकिन स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स में ऐसा नहीं होता है, ये कहीं से भी अट्रैक्ट कर सकता है। मान लीजिए ये एक न्यूट्रॉन है और ये एक प्रोटॉन है, तो उसको जरूरी नहीं ये सेंटर से ही अट्रैक्ट करेगा, ये इस वाले कोने से इसको इस वाले कोने से अट्रैक्ट कर देगा। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, क्योंकि सेंट्रल फोर्सेस हम इसके पहले वाले जो दो फोर्सेस हैं उनमें अच्छे से पढ़ चुके हैं। एकदम ठीक बात है, है ना। अब हम समझेंगे ये क्या है, इसकी जो फिफ्थ प्रॉपर्टी और लास्ट प्रॉपर्टी वो क्या है कि ये नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है। दोस्तों जब हम कंजर्वेटिव फोर्स पढ़ रहे थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में और ग्रेविटेशनल फोर्स में, तो हमने देखा था कि वहां पे कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब क्या होता है। अब ये नॉन कंजर्वेटिव फोर्स होता है कौन? Strong nuclear force. तो इसका मतलब ये होता है कि ये पाथ पे डिपेंड करेगा। किस पे डिपेंड करेगा? पाथ पे डिपेंड करेगा, पाथ डिपेंडेंट। ये पाथ पे डिपेंड करेगा। इसका मतलब इनिशियल और फाइनल पोजीशन से मतलब नहीं है, आप किस रास्ते से इनिशियल से होके फाइनल पोजीशन पे लाए वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा, है ना। किस तरीके से आपने, मान लीजिए इस वाले केस में देखें तो आपने किस पाथ से, किस, किस रास्ते को अपना के न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को अलग-अलग किया या न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को साथ में रखा, वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि यहाँ इनिशियल और फाइनल पोजीशन जैसा नहीं है जैसा ग्रेविटेशनल फोर्स में होता था। यहाँ पे उसके पाथ फॉलोड पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा, क्योंकि पाथ फॉलो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक बात है। तो ये कैसा फोर्स है? नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, एकदम सही है। अब हम एक और इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है, फैक्ट निकल के आता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स में जब हमने पढ़ा था तो देखा था उसका फील्ड पार्टिकल जो है वो ग्रेविटॉन था।
इसी तरीके से जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है तो इसमें जो फील्ड पार्टिकल होता है वो क्या है, पाई मीसोन। अब आइए एक छोटा सा आपको डिटेल में छोटा सा वो इंफॉर्मेशन देता हूँ कि फील्ड पार्टिकल्स होता क्या है। हालांकि ग्रेविटेशनल फोर्स में हम फिर से पढ़ पढ़ चुके हैं इसको, लेकिन थोड़ा फिर से समझते हैं। जब भी कोई दो टाइप मतलब दो ऑब्जेक्ट के बीच में किसी भी प्रकार का फोर्स लग रहा होता है तो एक पार्टिकल इस मीडियम में से चेंज हो रहा होता है, इंटरचेंज हो रहा होता है दोनों ऑब्जेक्ट के बीच में, है ना। वो पार्टिकल दिखता नहीं है हमें, लेकिन वो क्या हो रहा होता है, इंटरचेंज हो रहा होता है, यहाँ से इस साइड जाएगा और यहाँ से इस साइड जाएगा, है ना, तभी वो फोर्स लग पाता है। तो सभी फोर्स में हम उस पार्टिकल को बोलते हैं कि वो क्या है, फील्ड पार्टिकल है। तो सेम तरीके से जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है, इसमें जो फील्ड पार्टिकल का नाम है वो क्या है, पाई मीसोन। I hope दोस्तों आपको स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स अच्छे से समझ में आया होगा। जो कोई भी आपके डाउट हो उसको कमेंट में जरूर लिखें। तो दोस्तों आप इसको एक बार नोट कर लीजिए। चलिए दोस्तों, तो अब हम पढ़ेंगे <coughs> जो हमारा लास्ट एक जो फंडामेंटल फोर्स बचा हुआ है उसको, है ना। तो उसका नाम क्या है, वीक न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। इसके बारे में हम थोड़ा थोड़ा तो आउटलाइन देख चुके थे, लेकिन हम और अच्छे से देखेंगे, है ना। तो वीक न्यूक्लियर फोर्स दोस्तों, जब भी हम कोई बुक से पढ़ते हैं तो कई बार बुक्स में बहुत ही कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज लिखी होती है, तो साइंस वाले बंदे को तो समझ में आ जाता है, लेकिन जो लोग साइंस के बैकग्राउंड के नहीं होते उनको बहुत ही प्रॉब्लम आती है। तो आइए इसको बहुत ही ईजी तरीके से हम समझते हैं, है ना। जैसे सभी को पता है कि एक एटम, उसके बीच में न्यूक्लियस होता है, है ना। तो चलिए एक एटम बनाते हैं। <coughs> ये मैंने एक एटम बनाया, है ना। ये इसके चारों तरफ क्या है, इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। ये पूरा मिलके एक एटम है और ये बीच में जो मैंने ब्लू कलर से बनाया है ये इसका क्या है, न्यूक्लियस है, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, कभी-कभी <coughs> कुछ सब्सटेंसेस के जो एटम्स होते हैं इनका जो न्यूक्लियस होता है ये कैसा हो जाता है, अनस्टेबल। इनका न्यूक्लियस अनस्टेबल रहता है, ठीक है। और जब किसी सब्सटेंस के एटम्स का जो न्यूक्लियस है वो अनस्टेबल रहता है तो उन सब्सटेंस को हम क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस। क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस, ठीक है। अब जितने भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हैं ये <coughs> रेडिएशंस को एमिट करते हैं अपने द्वारा। तो आइए इसको समझते हैं कि जब न्यूक्लियस अनस्टेबल रहता है तो ये कुछ पार्टिकल्स को न्यूक्लियस के अंदर से बाहर की ओर एमिट करने लगता है, ठीक है। क्या करता है, न्यूक्लियस के अंदर से बाहर की ओर कुछ पार्टिकल्स को एमिट करता रहता है। और ये सिचुएशन जिसमें <coughs> जो <coughs> रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हैं इनका जो न्यूक्लियस है ये पार्टिकल्स को बाहर की तरफ एमिट कर रहा है, इस सिचुएशन को बोलते हैं रेडियो एक्टिव डिके। क्या बोलते हैं, रेडियो एक्टिव डिके, ठीक है।
अब दोस्तों आपको रेडियो एक्टिव डिके पता चल गया होता क्या है, ठीक है। अब रेडियो एक्टिव्स के कुछ टाइप्स हैं जो कॉमन है, जो आपने नेम सुने ही होंगे। तो पहला आपने सुना होगा अल्फा डिके, ठीक है, दूसरा सुना होगा बीटा डिके, और ऐसे ही एक होता है गामा डिके, ठीक है। अब होता ये है कि अल्फा डिके जब होता है तो न्यूक्लियस से बाहर की ओर अल्फा पार्टिकल्स को एमिट करता है। ऐसा नहीं है सिर्फ और सिर्फ अल्फा पार्टिकल्स को, साथ में कुछ और पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। बीटा डिके भी, बी, बीटा डिके में क्या करता है, बीटा पार्टिकल्स को बाहर की तरफ एमिट करता है। इसी तरीके से alpha particles, sorry gamma particles को भी बाहर की तरफ डिके करता है। चलिए ये बात ठीक है, आपने समझ लिया रेडियो एक्टिव डिके क्या होता है, ठीक है। अब इन पार्टिकल्स के साथ साथ ये क्या करता है, कुछ और पार्टिकल्स को भी बाहर की तरफ एमिट करता है। मतलब ये जो पार्टिकल्स जितने भी निकालता है बाहर की तरफ वो होते हैं एलिमेंट्री पार्टिकल्स। कौन से? एलिमेंट्री पार्टिकल्स, ठीक है। अब <coughs> एलिमेंट्री पार्टिकल्स क्या होता है, अब यहाँ पे आप ये कंफ्यूज मत होना कि वो अल्फा पार्टिकल निकालेगा कि एलिमेंट्री पार्टिकल, ये दोनों एक ही हैं, बस ये मैंने पर्टिकुलर नेम से आपको बता दिए, है ना। अब एलिमेंट्री पार्टिकल्स होते क्या हैं दोस्तों? एलिमेंट्री पार्टिकल्स वो पार्टिकल्स होते हैं जो आपस में मिलके न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बनाते हैं। मतलब न्यूक्लियस के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को बनाने वाले पार्टिकल्स होते हैं एलिमेंट्री पार्टिकल्स, ठीक है। I hope आपको एलिमेंट्री पार्टिकल्स समझ में आया होगा। मतलब बहुत सारे एलिमेंट्री पार्टिकल्स मिलके न्यूट्रॉन बनाएंगे और बहुत सारे एलिमेंट्री पार्टिकल्स मिलके क्या बनाएंगे, प्रोटॉन। और यहाँ पे कंफ्यूजन, कंफ्यूज मत होना कि न्यूट्रॉन अलग एलिमेंट्री पार्टिकल से बनेंगे और प्रोटॉन अलग, नहीं, सेम एलिमेंट्री पार्टिकल्स ही न्यूट्रॉन बनाते हैं और वही प्रोटॉन भी बनाते हैं, ठीक है। अब ये बात आपकी एकदम क्लियर हो गई। तो अब होता कि ये है, मान लीजिए ये इसने एक एलिमेंट्री पार्टिकल को एमिट किया और एक ये दूसरे एलिमेंट्री पार्टिकल को एमिट किया, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में जो फोर्स लग रहा है यही फोर्स क्या कहलाएगा, वीक न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। तो दोस्तों I hope आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा कि <coughs> वीक न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है। अब वीक न्यूक्लियर फोर्स की एक बार डेफिनेशन से भी समझ लेते हैं। Weak nuclear forces are the forces which acts between the elementary particles, ये एलिमेंट्री पार्टिकल्स अच्छे से समझ चुके हैं, acts between the elementary particles emitted during the radioactive decay of radioactive substances. I hope friends आपको वीक न्यूक्लियर फोर्स बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, इन प्रॉपर्टीज के बारे में जानते हैं।
है ना। इसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं <coughs> वो कुछ इस तरीके से हैं कि पहली जो इसकी प्रॉपर्टी है वो है कि ये बहुत ही शॉर्ट रेंज फोर्स है। कैसा फोर्स है? Short range force. अब ये शॉर्ट रेंज फोर्स क्यों है? क्योंकि आप ये मान के चलिए कि एटम्स तो हमें आंख से दिखता नहीं है, ऐसे कहाँ दिखता है, और एटम के अंदर होता है न्यूक्लियस, मतलब एटम से भी छोटा कौन है? न्यूक्लियस। और न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो न्यूक्लियस से भी बहुत छोटे हैं, और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जिन पार्टिकल्स से बनते हैं वो हैं एलिमेंट्री पार्टिकल। मतलब एट the end सबसे छोटा पार्टिकल कौन सा है? Elementary particle. और उन दो पार्टिकल्स के बीच में कौन सा फोर्स लगता है? Weak nuclear force. मतलब वीक न्यूक्लियर फोर्स बहुत ज़्यादा छोटे डिस्टेंस पे लगता है, बहुत ज़्यादा माइक्रो लेवल डिस्टेंस पे, है ना, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम? Short range force. और एक और बात यहाँ जानने वाली है कि मान लीजिए एक ये एलिमेंट्री पार्टिकल है, एक ये एलिमेंट्री पार्टिकल है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ये अगर ten to the power minus fifteen metre से ज़्यादा हो जाएगा तो ये फोर्स फिर वहां पर नहीं लगेगा। ये फोर्स कहाँ तक लगता है? सिर्फ और सिर्फ ten to the power minus fifteen के डिस्टेंस पर लगता है या इससे कम डिस्टेंस पर लगता है। अगर ये दोनों पार्टिकल इससे ज़्यादा सेपरेट हो जाएंगे तो ये फोर्स काम करना बंद कर देगा। I hope आपको ये पॉइंट अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। अब हम बात करेंगे इसके सेकंड पॉइंट की। तो <coughs> सेकंड इसका जो प्रॉपर्टी वो ऐसी है कि टेन, ये जो वीक न्यूक्लियर फोर्स है ये ग्रेविटेशनल फोर्स के कंपैरिजन में ten to the power twenty five times ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। इसका मतलब क्या हुआ कि देखिए हमने समझा था कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये तो वीकेस्ट फोर्स ऑफ नेचर है, है ना, और उस वीकेस्ट फोर्स ऑफ नेचर से जो वीक न्यूक्लियर फोर्स है ये कितने ten to the power twenty five times ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, ठीक है। इसमें ज़्यादा कोई ऐसा था नहीं समझने वाला, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखते हैं इसकी थर्ड प्रॉपर्टी। इसकी थर्ड प्रॉपर्टी है कि it exist between leptons and leptons और बिटवीन लेप्टॉन्स एंड मीसॉन्स। मतलब ये जो फोर्स है ये दो लेप्टॉन्स के बीच में लगता है और दो <coughs> और एक लेप्टॉन और मीसॉन के बीच लगता है। अब नई कंफ्यूजन क्रिएट हो गई कि भाई लेप्टॉन और मीसॉन क्या है। तो यहाँ पे मैंने जिस एलिमेंट्री पार्टिकल्स की बात की है, ये जो जितने भी एलिमेंट्री पार्टिकल्स की बात की है, ये एलिमेंट्री पार्टिकल्स में ही कुछ टाइप के एलिमेंट्री पार्टिकल्स को हमने, मतलब एलिमेंट्री पार्टिकल का ही टाइप है ये, क्या, लेप्टॉन, और इसी का एक और टाइप क्या है, मीसॉन। आप ये मान के चलिए एक एलिमेंट्री पार्टिकल का टाइप है लेप्टॉन, नाम है लेप्टॉन, और दूसरे एलिमेंट्री पार्टिकल का नाम है मीसॉन। तो दो लेप्टॉन के बीच में भी वीक न्यूक्लियर फोर्स लगेगा और दो, और लेप्टॉन और मीसॉन के बीच में भी न्यूक्लियर फोर्स लगेगा। तो I hope दोस्तों आपको ये सभी जो वीक न्यूक्लियर फोर्स के बारे में जो पूरा नॉलेज है ये पसंद आया होगा, है ना, क्योंकि ये कोई थोड़ी नई चीज़ है, ठीक है। अब अगर हम देखें तो हमने चार जो फंडामेंटल फोर्सेस पढ़े हैं, अगर इनको हम इनकी स्ट्रेंथ वाइज कंपेयर करें तो चलिए क्या होगा देखते हैं। देखिए ये एक बात तो हमें अच्छे से पता है कि gravitational force, weak nuclear force, electromagnetic force और स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, चारों में सबसे कमजोर कौन सा है, सबसे वीकेस्ट कौन सा है? Weak nuclear force. तो इसकी स्ट्रेंथ को हम ले लेते हैं वन, ठीक है। अब हम देखेंगे वीक न्यूक्लियर फोर्स। तो वीक न्यूक्लियर फोर्स ग्रेविट <coughs> ग्रेविटेशनल फोर्स से ten to the power twenty five times ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। चलिए ये बात भी ठीक है। अब इससे भी एक स्ट्रॉन्ग फोर्स होता है, कौन सा? Electromagnetic force. Electromagnetic force gravitational force से ten to the power thirty six times ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, मतलब ये थोड़ा और स्ट्रॉन्ग है। अब हम बात करते हैं सबसे स्ट्रॉन्ग फोर्स जो नेचर में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अब बात करेंगे जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स है, ये जो है ये ग्रेविटेशनल फोर्स से ten to the power thirty eight times ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है। मतलब सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कौन है? <coughs> स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। तो दोस्तों हमने कंपैरिजन भी देख लिया स्ट्रेंथ वाइज, और इसी के साथ में हमने जो चारों फंडामेंटल फोर्सेज हैं इनको बहुत अच्छे से पढ़ लिया है। और इसके आगे वाली वीडियोस में हम अदर टाइप्स के फोर्सेस पढ़ेंगे, जैसे फ्रिक्शनल फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स, ये सभी। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।